Intraday buy sell signal trading software YouTube channel में आपका फिर से स्वागत है। अगर आप Intraday ट्रेडर है या Day ट्रेडर है या सक्सेसफुली Day ट्रेडर बनना चाहते हैं बट कंटिन्यूसली लॉस खा रहे हैं तो ये वीडियो थोड़ा सा टाइम निकाल के पूरा देख लीजिए, शायद ये आपके लिए कुछ बेनिफिट हो सकता है। आज को मैं निफ्टी का ऊपर बेस करके एक एक्सप्लेनेशन देने जा रहा हूँ और इस वीडियो में मैं लाइव आपको करके दिखाऊंगा, लाइव एक डेमोन्स्ट्रेशन दिखाऊंगा जो कैसे मार्केट में कॉल बनता है, एज ए वीडियो डेमोन्स्ट्रेशन जो कॉल कैसे बनेगा और कौन सा कॉल पे आपको काम करना चाहिए और किस कौन सा कॉल में काम नहीं करना चाहिए। जैसे हम लोग देखते हैं मार्केट में बहुत सारा कॉल बनता है, उसमें से कुछ कॉल में ही अचीव होता है, बहुत सारा कॉल अचीव नहीं कर पाता है। तो कॉल को रीड करना सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, जो कौन सा कॉल सही है और कौन सा कॉल फेक है। तो आज को मैं ट्वेंटी थर्ड सितंबर का चार्ट को एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ निफ्टी का ऊपर। तो स्टेप बाय स्टेप मार्केट कैसे ओपन हुआ और कैसे आपको कॉल को समझना पड़ेगा जो ये कॉल आपके लिए कितना जेन्युइन था या नहीं था। तो चलिए शुरू करते हैं आज का चार्ट। देखिए तेईस तारीख को यहाँ पर मार्केट ओपन हुआ था, मैं एकदम बिगिनिंग से समझा रहा हूँ। ये आज का फर्स्ट कैंडल है, यहाँ पर मार्केट ओपन हुआ है और फर्स्ट कैंडल पे हम लोग का सॉफ्टवेयर ने सिग्नल दिया है। सिग्नल दिया है मतलब देखिए आपको ये जो ब्लू कलर का एरो दिखाई दे रहा है या फिर आपको कोई blue candle, blue candle form होते हुए दिखाई दे रहा है, इसका मतलब ये इस कैंडल पे कॉल बना है। कभी कभार सिग्नल नीचे ढक जाता है, आप चार्ट को थोड़ा सा ऊपर करेंगे तो आपको यहाँ पर दिख जाएगा। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है जो buy above in that value, ये आपका Target है, ये आपका स्टॉप लॉस है। तो कभी कभार ये नीचे चला जाता है, दिखाई नहीं देता है, बट अगर आपको ब्लू एरो दिख गया या फिर मेरा ब्लू कैंडल दिख गया, इसका मतलब है यहाँ पर कॉल बन रहा है। तो जैसे कैंडल खत्म होगा नेक्स्ट कैंडल पे कॉल कंफर्म हो जाता है। तो नेक्स्ट कैंडल पे खड़ा होके ऊपर में देखिए डेट एंड टाइमिंग शो कर रहा है, नौ बजकर पच्चीस का टाइमिंग है, कॉल बन चुका है। अब हम लोग को क्या-क्या चीज़ देखना है जिसका ऊपर बेस करके मुझे डिसीजन लेना पड़ेगा जो ये कॉल वाकई सही है या इसमें सही नहीं है। सबसे पहला जो कंडीशन है यहाँ पर सिग्नल के साथ देखिए स्टार और एक न्यूज़ बना है। तो हम लोग को सॉफ्टवेयर में स्टार एंड न्यूज़ एक अलर्ट होता है जो यहाँ पर कोई स्टार बना है, येलो कलर का स्टार मतलब ये बाइंग का ही स्टार है, और उसका साथ साथ आपको ब्लू टाइप का एक नई न्यूज़ दिखाई दे रहा है। तो न्यूज़ मतलब यहाँ पर काफ़ी अच्छा एक मूवमेंट होने का संभावना है। आपको यहाँ पर तीन लाइन दिखेगा, रेड कलर का, ग्रीन कलर का, ब्लू कलर का। इसे हम लोग आरजीबी फॉर्मेशन कहते हैं। As per RGB formation red line ऊपर एंड ब्लू लाइन नीचे चलने का मतलब है मार्केट का जो ट्रेडर्स है वो बाइंग को प्रेफर कर रहा है। रेड लाइन जिधर रहेगा मार्केट का ट्रेंड होगा उधर, रेड ऊपर ब्लू नीचे मतलब बाइंग ट्रेंड। अगर रेड नीचे आ जाता है ब्लू ऊपर चला जाता है तो सेलिंग ट्रेंड। ग्रीन लाइन हमेशा मिडिल में ही रहेगा। तो सेकंड कैंडल पे खड़ा होकर आपको क्या-क्या कंडीशन देखना पड़ा, स्टार देख लिए, न्यूज़ देख लिए, आरजीबी का फॉर्मेशन सही है, नीचे का रिबन ग्रीन था, ऊपर में देखिए आपको बहुत सारा टाइम फ्रेम दिख रहा है, जिसमें से पाँच और पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम ग्रीन होने से ही चलता, but maximum all time frame is green. मतलब ये आपके लिए काफ़ी पॉजिटिव साइन है, जो सारा टाइम फ्रेम में बायर्स काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। आपको यहाँ पर एक प्लस साइन दिखाई दे रहा है, प्लस का ऊपर की तरफ ग्रीन रहने का मतलब है this is a strong bullish movement. Side में ग्रीन रहने का मतलब है साइडवेज मार्केट। तो ऊपर की तरफ ग्रीन रहना है, ये आपको जस्ट नोटिस में रखना है, जो ऊपर की तरफ ग्रीन है या नहीं, मतलब this is the strong bullish movement. अब उसका साथ साथ नीचे में आपको एक लाइन इंडिकेटर दिखाई देगा, दो लाइन इंडिकेटर। बेसिकली इसका काम क्या है, यहाँ पर मिडिल में एक वाइड हॉरिजॉन्टल लाइन दिख रहा है जिसका वैल्यू राइट साइड में देखिए जीरो पॉइंट जीरो जीरो, मतलब ये न्यूट्रल है और ये दोनों लाइन यहाँ से ब्रेक करके ऊपर जा रहा है। तो जिस कैंडल पे आप ट्रेड करने जा रहे हैं, ट्रेड लगाने का पहले आपको ये चार से पांच कंडीशन फटाफट चेक कर लेना है। सबसे इंपॉर्टेंट है आरजीबी फॉर्मेशन, नीचे का दोनों लाइन क्रॉस ओवर होके वाइट लाइन का ऊपर जा रहा है, स्टार एंड न्यूज बन गया, मैक्सिमम टाइम फ्रेम ग्रीन है और प्लस ऊपर का तरफ है, तो this is strong bullish movement. तो सोचिए आप यहाँ पर बाय कर लिए थे 675 का ऊपर बाय करने के लिए बताया गया था, तो नौ बजकर पच्चीस मिनट का जो कैंडल है आप यहाँ पर बाय किए हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, आप देखेंगे Target कैसे देता है और सबसे इंपॉर्टेंट है एग्जिट। एंट्री लेने के बाद Intraday Traders में एक चीज़ काफ़ी नेगेटिव वो लोग कंट्रोल नहीं कर पाता है, वो है एग्जिट कब करना है। अगर आप सक्सेसफुली Intraday ट्रेडर बनना चाहते हैं तो intraday के में एंट्री का साथ साथ एग्जिट भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए देखते हैं एग्जिट कब करना पड़ेगा। अब एग्जिट करने के लिए आपको नीचे में जो दो ग्रीन लाइन आपको दिख रहा है इसका ऊपर थोड़ा सा नोटिस में रखना है। तो देखिए मार्केट धीरे धीरे ऊपर का तरफ मूवमेंट कर रहा है, आप बाइंग का पोजीशन लेके बैठे हैं और आप अच्छा खासा प्रॉफिट ले रहे हैं। नीचे का दो जो ग्रीन लाइन आपको दिख रहा है जस्ट आपको वहां पर थोड़ा सा नोटिस में रखना पड़ेगा। देखिए यहाँ पर दोनों लाइन में एक लाइन में थोड़ा सा रेड हुआ है, तो एक छोटा सा नेगेटिव पॉइंट ऑब्वियसली है, बट जब तक ये दोनों लाइन आपस में क्रॉसओवर नहीं होगा तब तक आप अपना पोजीशन पे बिल्कुल वेट कर सकते हैं, मतलब कोई टेंशन लेने का ज़रूरत ही नहीं है। देखिए अभी भी ये लाइन यहाँ पर ब्रेक किया, अब ये मैं यहाँ पर थोड़ा सा रोकूंगा, इस कैंडल पे या फिर इस कैंडल पे आप मार्केट से निकल सकते हैं, ये आपका फर्स्ट पॉइंट। अगर आप ऑलरेडी मार्केट में अच्छा खासा प्रॉफिट बना चुके हैं और आपको ये दिख रहा है जो ये दोनों लाइन क्रॉसओवर होकर रेड हो गया है, तो ये एक पहला संकेत है जो आपको इंडिकेट कर रहा है जो शायद आप यहाँ से प्रॉफिट लेके निकल सकते हैं। प्लस भी देखिए साइड में आ गया है, प्लस साइड में उसका पहले आ गया था, प्लस इतना दूर तक तो ग्रीन था ऊपर का तरफ इस कैंडल तक, और इसका बाद ही देखिए ये प्लस रेड होके साइड में आ गया। तो रेड होके साइड में होने का मतलब ही है तो उतना स्ट्रेंथ नहीं है मार्केट में बाइंग के लिए। तो ये इंडिकेशन इस पॉइंट पे आप अपना मार्केट को छोड़ सकते हैं। अदरवाइज आप कंटिन्यू कर सकते हैं क्योंकि आरजीबी का हिसाब से ट्रेडर्स अभी भी बाइंग ट्रेंड में है, मैक्सिमम टाइम फ्रेम ग्रीन में है, नीचे का रिबन ग्रीन में है और भले ये दोनों लाइन क्रॉसओवर हो रहा है बट जीरो का ऊपर है, मतलब आप बाइंग पे ही है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं। अल्टीमेट देखिए दोनों लाइन रेड होके चल रहा है बट यहाँ पर एक लाइन फिर से ग्रीन होना शुरू किया और यहाँ पर क्रॉसओवर हो गया। तो ये दोनों लाइन फिर से क्रॉसओवर होने का मतलब है शायद यहाँ से मार्केट दोबारा टानेगा। तो अगर आप एग्जिट कर लिए हैं आप यहाँ पर दोबारा री एंट्री मार सकते थे कि यहाँ पर दोबारा लाइन क्रॉसओवर किया और यहाँ पर सेल का कॉल बन गया। अब मैं यहाँ पर थोड़ा सा रोकूंगा। ये जो सेल का कॉल यहाँ पर बना है, आप इस सेल का कॉल को कैसे आइडेंटिफाई करना है? देखिए सेल का कॉल में नीचे का रिबन रेड हुआ है, एक कंडीशन मैच है, दोनों लाइन क्रॉसओवर होने से नहीं होगा, ये जीरो का नीचे आना है, that is the very very important. Plus को नीचे का तरफ आना है, प्लस लेफ्ट हैंड साइड में है, मतलब अभी भी उतना स्ट्रेंथ नहीं है, नीचे का तरफ प्लस आ जाएगा रेड होके तो स्ट्रॉन्ग सेलिंग। ऊपर में जो टाइम फ्रेम है ओनली पाँच मिनट का जो टाइम फ्रेम आपको दिख रहा है उसमें आपको येलो दिख रहा है, येलो मतलब अभी भी पाँच मिनट भी कंफर्म नहीं किया है जो सेलिंग करना है या नहीं करना है। इसका पहले ना ही कोई सेलिंग का न्यूज़ है, ना ही कोई स्टार है, कुछ भी नहीं है। और आरजीबी का फॉर्मेशन आपको बता रहा है जो ट्रेडर्स नहीं चाहता है मार्केट को गिराना। तो यहाँ पर RGB formation is very very important. अगर आरजीबी फॉर्मेशन में रेड ऊपर है और ब्लू नीचे है, मतलब ट्रेडर्स नहीं चाहता है मार्केट को गिराना, मार्केट कभी भी रिवर्स कर सकता है। तो देखिए अल्टीमेट धीरे धीरे मार्केट यहाँ पे थोड़ा सा फ्लैट किया था और अल्टीमेट हम लोग जैसे देखे थे मार्केट में थोड़ी देर में दोबारा क्रॉसओवर हुआ और ये बाय का कॉल बन गया। देखिए फिर से ब्लू कैंडल बना, अगर आप एग्जिट कर लिए थे अब यहाँ पर दोबारा री एंट्री मार सकते हैं। देखिए आरजीबी ऑलरेडी मैच है, नीचे का रिबन ग्रीन है, सारा मैच है, प्लस एंड न्यूज़ तो ऑलरेडी पहले से चल रहा है, वो दोबारा नहीं आएगा। और नीचे का जो लाइन इंडिकेटर है यहाँ पर दोनों लाइन में फिर से क्रॉसओवर हो रहा है, तो ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग पॉइंट है जी, जीरो का ऊपर फिर से क्रॉसओवर हो रहा है, मतलब एक फ्रेश एंट्री आपके लिए बन सकता है। तो ये पोजीशन बन रहा है दो बजकर पैंतीस मिनट पे और उसका बाद भी अगर आप एंट्री लेते हैं तो आपको यहाँ पर मूवमेंट अच्छा मिला था। तो जनरली इस टाइप का मार्केट में बहुत सारा कॉल बनेगा, बट आपको उसी कॉल में ट्रेड करना है जहां पर हम लोग का कंडीशन फुल्ली मैच कर रहा है। तो वेरी सिंपल कंसेप्ट है, साइडवेज मार्केट में भी ये इतना ही स्मूथली काम करेगा। जनरली हम लोग जिस टाइप का सिचुएशन में फंस जाते हैं, जैसे यहाँ पर सेल का कॉल बन जाता है और हम लोग को लगता है मार्केट नीचे गिर जाएगा और हम लोग सेल कर लेते हैं, बट उसका बाद भी मार्केट ऊपर जाता है। तो Intraday ट्रेडिंग में एंट्री एंड एग्जिट दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर दोनों को आप सही से कर पाए तो ही जाके आपको एक अच्छा रिजल्ट दिखेगा। तो चलिए वीडियो कैसा लगा ऑब्वियसली कमेंट करके बोलिए, अगर अच्छा लगेगा तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। फर्स्ट टाइम चैनल को देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिए। और इस मार्केट रिलेटेड और भी डेप्थली थोड़ा सा आपको नॉलेज लेना है सॉफ्टवेयर रिगार्डिंग, तो वीडियो का नीचे मेरा लिंक दिया हुआ है, चैनल पे जाइए, काफ़ी सारा वीडियोज़ है, दो पांच वीडियो और देख लीजिए, आपको मन में जो भी डाउट है या क्वेरीज है क्लियर हो जाएगा। फिर भी अगर कुछ डाउट रहा तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो चलिए thank you, thank you so much. Video कैसा लगा जरूर कमेंट करके बोलिए, लाइक शेयर जरूर कीजिए, सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you.